हलो फ्रेंड्स मैं हो सेटेंदर के टिवारी दोबई से और स्वागत है आपका बुक समरी ए स्टोर में जहां पे आपको मिलता है वोर्ट के बैस्ट बुक के समरी जो बहुत एक कम टाइम में आप सुन सकते हैं समझ सकते हैं और book में दे गए steps को आप अपने life में उतार के बहुत सारे फायदा ले सकते हैं दोस्तों आज मैं एक ऐसा book लेके आया हूँ एक ऐसा technique लेके आया हूँ जो अगर आप follow करें आप अपने life में तो जो कुछ भी आप चाहें अपने life में पा सकते हैं जी हाँ दोस्तों एक ऐसा technique है जो बहुत सारे business men बहुत सारे student और बहुत सारे employee यूज किये हैं और उनसे बहुत सारे changes अपने life में पाए हूए हैं दोस्तों इस book का नाम है The Silva Mind Control Method और इस book के लेके है Joe Silva Joe Silva इस method को यूज किये हैं और उन्होंने बहुत सारे लोगों को ऐसा method को यूज करने के लिए प्रेदित किया जिनको बहुत सारे फायदा मिला दोस्तों इसमें simple technique दिया गया है simple method दिया गया है इस book का total में 6 method आपको बताने वाला हूँ जो बहुत इस simple है लेकिन अगर इसको आप अपने life में उतारते हैं इसको आप use करते हैं तो आप जो चाहे अपने life में पा सकते हैं दोस्तों बहुत सारे चीज़ें ऐसे life में होती हैं कि छोटी छोटी चीज़ें हम ignore कर देते हैं अगर हम उसको follow करें उसको हम use करें proper use करें तो आप जो चाहें वो अपने life में आप पा सकते हैं दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि silver mind control method होता क्या है दोस्तों silver mind control method ये होता है कि आप अपने life में अपने आपको control कर सके अपनी thinking की control कर सके अपनी सोच को control कर सके और अपने subconscious mind को एक proper guidance दे सके कि आपको क्या करना है क्या सोचना है आपको वो proper आप कर सकते हैं दोस्तों जैसे आपको पता है कि हमारे brains की different different waves होती है और अलग-अलग state में अलग-अलग उसकी waves होती है जब आप सो रहे होते हैं तो हमारे mind different kind of waves produce कर रहा होता है जब आप जगरे होते हैं तो different kind of waves produce होते हैं जब आप किसी चीज़ को लेके गहरी सोच में पड़े हैं तो आपका mind different kind of waves रिलीज करता है दोस्तों अगर वो आपके mind को control करना आपको आगया अगर ये silver mind control method आपको आगया आपको अपने mind को control करना आगया तो दोस्तों believe कीजिए आप जो भी चाहते हैं आप अपने life में वो पा सकते हैं तो आए method पे आते हैं method number one meditate दोस्तों लेखक बताते हैं कि आपको silver mind control method का सबसे पहला जो method है वो meditation है अगर आपको meditation आता है अगर आपको अपने आपको control करना है अगर कुछ भी आप अपने life में पाना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको meditate करना पड़ेगा सबसे पहले आपको अपने mind को control करना पड़ेगा दोस्तों जैसे जानते हैं कि हमारा mind हजारो thoughts एक साथ चलती रहती है और हमारा mind unnecessarily चीज़ों से उल्जा हुआ होता है उसको पता है नहीं रहता है कि actually वो कर क्या रहा है और कौन सा चीज़ों को वो सोच रहा है दोस्तों अपने दिमाग को सही direction देने के लिए सही सोच करने के लिए सही proper तरीके से यूज करने के लिए उसको सांथ करना जुरूरी है उसको उसके लिए आपको meditate करना पड़ेगा तो अगर आप यूज करना चाहते हैं अगर आप silver mind control method का यूज करना चाहते हैं तो पहला method यह है कि आपको रोज meditate करना पड़ेगा दोस्तों silver mind control method में meditation का एक तरीका बताया गया है और वो तरीका अगर आप follow करते हैं तो आप easily आप अपने आपको control कर पाएंगे आप अपने mind को control कर पाएंगे और उसको उस direction में divert कर सकते हैं जिधर आपको अपने mind को ले जाना है meditation करने के लिए आपको सांत अवस्ता में बैठ जाना है नॉर्मल जैसे हम लोग meditation के अवस्ता में बैठते हैं वैसे आपको बैठना है आपके हाथ सीधा करना है सीधी बैठना है आपके रिड की हड़ी एक दम स्ट्रेट होनी चाहिए आपको अपने आखे बंद करने हैं और आखे बंद करके अपने आखों को उपर की तरफ देखना है आपके आखे बंद रहेगा लेकिन आपकी वेजन उपर की तरफ 20 डेगरीज में रहेंगी और फिर आपको काउंट करना है 100 से लेके एक तक और आपको ये ध्यान देना है कि इन दोनों का जब भी आप काउंट करें आपकी एक काउंट से दूसरी काउंट पर दो सेकंड का गाप होना चाहिए फॉर एक्जामपल आपको 100 के बाद पहले 100 काउंट करना है फिर 2 सेकंड वेट करना है फिर आपको 99 काउंट करना है फिर आपको 2 सेकंड वेट करना है फिर आपको 98 काउंट करना है फिर आपको 2 सेकंड वीट करना है फिर आपको 97 काउंट करना है ऐसे आपको काउंट करके एक तक आना है और ये आपको continuously 10 दिन करना है जब ऐसे आप करेंगे तो आपका दिमाग धीरे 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 सांथ होने लगेगा और फिर आप आपका control कर पाएंगे जब आप 10 दिन ऐसे करेंगे तो आप comfortable लगने लगेगा और जब भी आप ये count कर लें तो फिर आप अपने eye opening करने के लिए आपको 5 तक count करना है और वो 5 तक count में भी आप 2-2 second के gap दें जैसे 5 4, 3 2, 1 and फिर आप अपने eyes open करें और eyes open करने के बाद आप अपने आपको बोलें कि मैं पहले से बहतर फिल कर रहा हूँ मैं बहतर हो रहा हूँ और ये silver technique मुझे और भी बहतर कर रही है मैं अपने mind को control कर सकता हूँ जो मैं चाहता हूँ वो मैं अपने life में पा सकता हूँ जब तक मैं नहीं चाहूँगा मेरा mind इधर उधर कहीं नहीं भठकेगा दोस्तों believe कीजिए जब ऐसा meditate आप करेंगे आप अपने आप में difference पाएंगे आप खुद feel करेंगे कि कितने चीज़ें change हो रही है और 10 दिन आपको 100 से लेके 1 तक काउंट करना है फिर आपको 10 से लेके 1 तक काउंट करना है और फिर आप महिनी में 30 days बाद आपको ये पता चलेगा कि आप अपने mind को जब चाहें तब सांथ कर सकते हैं उसको meditate कर सकते हैं तो दोस्तों इन चीज़ों का खास ध्यान देना है कि जब भी आप meditate करें ये technique आप use करें इस technique की use करने से आपको 100% control अपने mind पे हो जाएगा और जब आप अपने mind पे control कर पाएंगे तो आप अपने mind को जैसे चाहें वैसे काम करा सकते हैं दोस्तों जैसे आपको पता है कि हमारा जो mind होता है वो पूरा power house होता है उसकी ताकत को आपको अंधाजा नहीं है और in fact हम human beings उसके अंधाजा अभी तक नहीं लगा पाएं इसमें बहुत सारे researches अभी चल रही है कि हमारा mind कितना ताकतवर होता है आप इसको जैसे use करेंगे जैसे इसको आप अच्छा से use करेंगे उतन ही आपको ये benefit देने वाला है दोस्तों ये power house को अगर आप अच्छे से use करते हैं तो ये आपको benefit देता है लेकिन अगर इसको आपको अच्छे से use करना नहीं आता तो ये आपको बरबाद भी कर देता है दोस्तों यही कारण है कि बहुत लोगों को आपने देखा होगा कि वो अमीर होते जाते हैं लाइफ में बहुत success होते हैं और बहुत लोग गरीब होते जाते हैं और दिन प्रते दिन और भी गरीब होते जाते हैं और वो पता नहीं उनके लाइफ में क्या होता है कि वो बहुत ही बत्तर इस्तिती में आ जाते हैं दोस्तों सिर्फ एक ही कारण होता है कि वो लोग अपने mind को proper तरीके से control नहीं कर पाते हैं method number two mirror of the mind दोस्तों जब भी भी आप अपके life में problem हो आपको वो पल याद करना है कि जब आप किसी भी problem से उभर के बाहर आये थे उसको उस उस वक्त को आप यूज कीजे उस वक्त को आप याद कीजे सोचिए आपके life में अभी कोई problem है लेकिन पिछले वाले किसी problem को आपने solve किया था और उसा solve किया था तो जो आपके खुशी आपके दिमाग में आये थी वो पल को आप याद कीजे और यह ऐसा हमेशा करते रहिए जबी भी आपके life में कभी problem है जब उस problem को solve किये थे आप और आपके अंदर वो खुशी आये थी उस पल को आप याद कीजे और आपने आपको यह एहसास दिलाएए कि मैं बहुत सारे ऐसे problems अपनी life में मैं solve कर चुका हूँ और life में कोई भी problem में रही आएगी उसको मैं easily solve कर सकता हूँ दोस्तों हमारा mind बहुत strong है बहुत powerful है अगर उसको हम proper रास्ता देते हैं उसको हम बोलते हैं उसको हम बताते हैं कि हमारे life में ये problem है believe किज़े दोस्तों वो solution हमें देगा उसको solve करके देगा लेकिन इससे आपको हदास नहीं होना है अगर आपके life में कोई problem आए तो आपको positive रहना है और positive रहने के लिए आपको हमेशा उन चीज़ों को याद करना है जो आप अपने life में problem solve किये थे जब आप ऐसा याद करेंगे तो आपको अपने आप में confidence आएगा आपको अपने mind का confidence आएगा और आपका mind आपको खुद बोलेगा कि मैं कोई भी problem solve कर सकता हूँ और कोई भी problem आपके life में हो आप उसको easily solve कर पाएंगे method number three three fingers technique दोस्तों लेकर बताते हैं कि हमारे life में एक बहुत simple technique है अगर इसको आप use करते हैं तो आप अपने life में बहुत सारी चीज़ें याद रख सकते हैं जो आप भोल जाते हैं लेकर बोलते हैं कि जब भी आप कुछ ऐसी चीज़ पढ़ रहे हैं या ऐसा चीज़ याद कर रहे हैं या कुछ ऐसा important चीज़ आपके life में हो रहा है जिसको आप हमेशा याद रखना चाहते हैं तो आप अपने अंगुठा और first और second finger को एक साथ रखें और अपने आपको बोलें कि जब भी भी मैं किसी चीज़ को याद करना चाहता हूं तो ये मैं तीन अंगलियों को जोड़ूंगा तीन अंगलियों को मैं अगर जोडता हूं तो जो भी मेरे life में उस समय जो हो रहा होता है उसको मैं याद रख सकता हूं और ऐसा आपने आपको यकीन आप दिलाएए दोस्तों बिलीब कीजिए जब आप ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे आपको यादत बन जाएगी और जबी भी आप तीन अंगलियों को जोड़ेंगे और आपके life में जो भी चीज हो रहा होगा वो आपके दिमायक में ऐसे record हो जाएगा जो कभी भी आप भूल नहीं पाएंगे तो दोस्तों ऐसा आपको हमेसा याद दिलाना है कि दोस्तों ये एक दिन में होगा नहीं आपको practice करना पड़ेगा खो सकता है आपको दो हफ्ते लगें चार हफ्ते लगें या महीने लगे बट आपको जैसे ये technique आपको धबलब हो जाएगी जबी भी आप कुछ याद रखना चाहते हैं जबी भी आपके life में कुछ ऐसी घटना हो रही है जो आप बहुत important है या कुछ आप पड़ रहे हैं जो आपको भी भूलना नहीं चाहते हैं आप ये अपने तीने उंगलियों को एक साथ जोड़िए और अपने आपको बोलिए कि ये मैं कभी नहीं भूलूंगा ये मैंने अपने उंगलियों को जोड़ के रखा है और वो आपके दिमाग में ऐसे रिकॉर्ड हो जाएंगी कि आप किसी भी हालत में उसको भूलेंगे नहीं दोस्तों जभी भी आपको याद करना होगा आप अगेन वो तीन फिंगर्स को जोड़ेंगे आपको यो पटाक से याद आ जाएगा जो आपने याद किया था मेथड नमबर फोर दोस्तों ये दो पावर ऐसी होती हैं कि अगर आप अपने लाइफ में यूज करते हैं तो जो चाहते हैं आप वो पा सकते हैं ये ऐसा पावर है कि आप किसी भी प्रॉब्लम में हो किसी भी समस्या में हो आप उससे बाहर आ सकते हैं आप उसको उभर कम कर सकते हैं आप एस्ट्रॉंग हो सकते हैं आप किसी भी इस्तिती में हो अपने आपको समाल सकते हैं और वो दो चीजे हैं दोस्तों आपको अपने आपको रियलाइज दिलाना है आपको अपने आपको बोलना है है एक तो आपको बोलना है कि जब आप बोलें तो आपके कान में ये बात सुनाए ले और सेकंड चीज़ आपको ये फील करना है ये दो चीज़ें आपको हमेशा याद रखना है दोस्तों ऐसे रेगुलर डेज में भी अगर आप ये दो टेकनिक आप सुबह दो भर में और साम को आप यूज करते हैं आप अपने लाइफ में हमेशा आप ये दो चीज़ें याद करते हैं दो चीज़ें आप बोलते रहते हैं आप फील करते रहते हैं तो बिलीफ किज़े आप हमेशा confidence रहेंगे, हमीशा आप positive रहेंगे, अगर आपके life में कोई problems भी हैं, तो वो भी automatically चले जाएंगे method number five, mind control over sickness, दोस्तों अगर आप sick हैं अगर आप कुछ ऐसी बिमारी से आप जोज रहे हैं, कुछ भी बिमारी हो सकती हैं, तो अगर आप उससे overcome करना चाहते हैं, तो दोस्तों सबसे बड़ा जो power tools है, वो हमारा mind है, दोस्तों दवाई के बाद हमारा जो mind है, तभी भी, कोई भी दवाई तभी भी काम करता है, जब हम अपने आपको, अपने mind को, या हम अपने mind को वो चीज़ों को बोलते हैं, कि हम ठीक हो रहे हैं, तो अगर आप ये टेकनिक आप अपने life में use करना चाहते हैं, तो आप किसी भी बिमारी से बाहरा सकते हैं, आपको बस ने आपको ये यकीन दिलाना है, कि मैं ठीक हो रहा हूँ, मैं बहतर हो रहा हूं मैं कल से आज बहतर हूं मेरा blood flow normal हो रहा है मेरा BP normal हो रहा है मेरा sugar control हो रहा है मैं बहतर हो रहा हूं जैसे आप अपने mind को ये बोलते हैं दोस्तों आपकी subconscious mind को ये बात पता चलता है और वो आपकी internal जो mechanism है आपकी body की उसको strong करने में लग जाता है वो message सारे sales को देता है आपकी body की कि आप ठीक हो रहे हैं तो एक ऐसा hormone release होता है जो सारे body को, सारे sales को सबको ये information जाती है कि आप ठीक हो रहे होते हैं और सारे sales ठीक करते हैं दोस्तों ऐसा बहुत बार research हुआ है बहुत बारे doctors ने ऐसे सलाह दिये है patients को कि वो positive रहे हैं वो अपने आप को बोलें कि वो ठीक हो रहे हैं वार ऐसे करने से उनको बहुत फायदा हुआ है तो दोस्तों ये technique हम लोग sickness पे भी यूज़ कर सकते हैं इस silver mind control method जो है वो अगर आप यूज़ करें भी आप ठीक हो जाएंगे दोस्तों ये कैसा research किया गया है कि एक बार एक ही type के जो patients है उनको दो group में रखा गया दोनों को एक को तो medicines दे गई और दोसरे को normal vitamins की गोलियां दे गई दोनों को ये किन दिलाया गया कि आप ठीक हो रहे हैं और दोनों में से पता चला कि दोनों ठीक हो गए दोस्तों जब ये doctor से पुछा गया कि दूसरों को तो medicine देया गया ये तो ठीक है कि medicine ने उन पर अस्तर किया और वो ठीक हो गए बट जो दूसरा group था उनमें तो आपने सिर्फ vitamins की गोलियां थी वो कैसे ठीक हो गए तो doctors ने बोला कि उनको दिमाग में ये परत पता था कि उनकी जो medicine है वो उनकी बिमारी के लिए है और वो अपने आपको हमेशा बोलते रहते थे कि मैं ठीक हो रहा हूँ मैं पहतर हो रहा हूँ और उनका mind उनका mind का power है वो उनकी body की सारी बिमारियों को उनको heal कर दिया तो दोस्तों हमारे बोड़ी के अंदर healness power होती है उसको सिर्फ हमें जगाना है कुछ भी हमारे दिमाग में है तो उसको हमें message सिर्फ पहुंचाना है हमारे जो पुद्रत ने बनाया है हमारे बोड़ी को वो full complete बनाया है कुछ भी बाहर की चीज़ें की जरुवत नहीं है इसको अगर आप किसी भी बिमारे से जोज रहे है तो उसमें हमारे अंदर ही doctor है हमारे अंदर healing power है बस उसको जगाना है आपको आपको यह एहसास दिलाना है आपको उसको message देना है कि आप ठीक हो रहे हैं आप बेहतर हो रहे हैं method number six dream control दोस्तों अगर आप सपने देखते हैं अगर आप चाहते हैं कि सपने को आप सही use कर सकें तो यह technique एक दिया गया है जो आप जरूर आजमाए इस technique में बताया गया है कि जब भी आप सोएं आप paper pencil लेके अपने पास सोएं अगर आपके life में कोई problem है तो आप सोने से पहले अपने आपको बोलें कि मेरे life में यह problem है इसको मैं solve करना चाहता हूँ मेरे आज रात यह सपना आएगा जिसमें मेरा यह problem solve हो जाएगा यह आप तब बोलें जब आप सोने के एकदम कागार पे हों आप आधा sleeping mood में हों और आधा आप जागने के स्थिति में हों तब आप यह बोलेंगे तो आपके subconscious mind के पास यह message आएगा और फिर वो उस पे काम करेगा और दोस्तों आप believe किजिए आपको ऐसे सपने आएगे जिसमें आपको यह problem solve होता हुआ दिखेगा और जब आपको वो सपने आए जब ही आप जगें आप उस सपने को लिख लें जिससे आप समझ जाए दोस्तों जब भी कुछ भी ऐसा आपका problems का answer आपके सपने में आए तो आप उसको जरूर follow करें because वो आपकी आत्मा होती है वो आपकी आत्मा आपको correct बताती है कि exactly आप क्या कर सकते हैं उस problem को solve करने के लिए दोस्तों आसा करता हूँ कि ये छे टेकनीक आप जरूर यूज करेंगे अपने लाइफ में और सिल्वा माइन कंट्रोल मेथट से आप अपने लाइफ चेंज कर पाएंगे दोस्तों अगर इस बुक से कोई भी आपको फायदा होता है तेंक यू सिल्वा माइन कंट्रोल एक जबरतस टेकनीक हमारे दिमाग को प्रोग्राम करने की मैंने सबकॉंशेस माइन के बारे में एक वीडियो पहले बनाया था अगर आप अपने सबकॉंशेस माइन को सही तरीके से इस्तेमाल करके थार्स को सबकॉंशेस माइन में भेग सकें तब आप जो चाहें वो पास सकते हैं जो भी चाहें वो बन सकते हैं अब देखते हैं सिल्वा माइन कंट्रोल मेथड क्या है इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं तो चलिए आज शुरू करते हैं Mind Programming, वीडियो को end तक देखना और वीडियो में बताई हुई सभी टेक्नीक्स को entertainment और knowledge के लिए मत देखना बलकि इन टेक्नीक्स को अपनी life में apply करके जरूर देखना क्योंकि ये टेक्नीक आपके अंदर छुपी वी hidden ability को बाहर निकालेगी पहले जान लेते हैं सिल्वा माइन कंट्रोल की history क्या है आखिर इस टेक्नीक का नाम सिल्वा माइन कंट्रोल ही क्यों पड़ा किसने किया इसका अविश्कार ये 1966 में टेक्सिस के एक छोटी से सहर लारेडो में एक रेडियो रिपेर में जिसका नाम था जोसे सिल्वा जी हाँ इन्होंने ही इस टेक्नीक का अविश्कार किया था और इन्ही के नाम पर इस टेक्नीक का नाम सिल्वा माइन कंट्रोल पड़ा सिल्वा को हिउमन माइन में बहुत जादा इंट्रस्ट था वो हिउमन ब्रेंड की गुथी को समझने में काफी इंट्रस्टिट थे और वो हिपनोसिस के बारे में भी काफी पैसिनेट थे जोसे सिल्वा दिन में अपनी रेडियो रिपेरिंग का काम करते थे और रात को वो सिग्मन फ्राइट, कार्ल जंग, एलफरेट एडलर इन सब की किताबों को पढ़ते थे बेसिकली वह एक इंजीनियर थे और वो एनरजी के सिधान्त को काफी अच्छे से समझते थे तो उन्होंने सोचा कि हमारे ब्रेन में भी एनरजी का बहुत बड़ा रोल है सब कुछ एनरजी तो ही है, सब इसी से चलता है और फिर उन्होंने इस पर परियोग करना शुरू कर दिया और इनकी इस टेकनीक से उन्होंने पाया कि इस एक्सपेरिमेंट से मायंड के अलफा लेवल में चेंजिस हो रहे हैं अब ये हमारे मायंड के अलफा लेवल पूजीशन क्या है देखे जब आप मेडिडेशन करते हैं, मतलब आप ध्यान में होते हैं तो उस समय हमारे brain के अंदर की जो situation होती है या जो भी कुछ हो रहा होता है हमारे दिमाग में उसी position को alpha level position कहते हैं तो इसी सिद्धान से सिल्वा ने खोज निकाला कि कोई भी इंसान mind के इस alpha level में conscious होकर access कर जाए और उसी समय वो जो चाता है अपनी उस चाहत को अपने mind के subconscious mind में fit कर दे यानि भेश दे उससे वह इंसान अपने जीवन में वो सभी चीजे अस्तित्म में ला सकता है जो चाहें वो पा सकता है It is simple वह अपने शरीर की energy level को बढ़ा सकता है अपने सभी negative विचार को positive विचार में बदल सकता है वो अपने depression को अपनी मर्जी से खत्म कर सकता है and believe me ये method काम भी करता है विश्व के कई सारे जाने माने लोगों ने इस method को अपनाया है और वो जो चाहते थे उन्होंने कर दिखाया है अब वो चाहे आर्थिक problem हो, समाजिक problem हो या आध्यात्मिक problem हो इन सभी problems पर आप जीत पा सकते है ऐसे दुनिया में बहुत नामी ग्रामी लोग है जिनोंने इस alpha mind control की technique को इस्तेमाल करके अपने जीवन में वो सब कुछ पाया जो वो पाना चाहते थे, वो सफल हुए तो चलिए उन सफल लोगों में से कुछ नाम आपको मैं गिना देता हूँ सिल्वा ने रिचार्ड बैच को ये technique सिखाई ये एक writer थे और इस technique को सीखने के बाद रिचार्ड बैच ने अपनी book Jonathan Livingstone को complete किया और उनकी book छपते ही best selling book बन गई थी Russell Becky Den ये एक baseball player थे उन्होंने ये 1975 में सिल्वा ट्रेनिंग को अटेंड किया था और 1978 में वो वर्ल्ड के famous baseball player बन गई उन्होंने बताया था सिल्वा mind control ने मुझे पहतर concentration और mind को कैसे control करना है depression से कैसे बचना है वो सब कुछ मुझे सिल्वा mind control ने सिखाया अब इसमें scientistों ने भी इसकी पुस्टी की कि ये सिल्वा mind control काम करता है ऐसे ही दुनिया में इस method को apply करने वाली list काफी लंबी है इस method को कई successful लोगों ने अपनी life में apply किया जैसे जैक एंफिल्ड बर्ड गोल्ड मैन डॉक्टर वें डायर शक्ति काविन एंड शी इस author of creative visualization इन समने इस method को यूज करके अपनी life को बिल्कुल change कर दिया अब देखते हैं सिल्वा method वोग कैसे करता है बिसिकली सिल्वा mind control method के five man pillar है इसके आदार पर ये टेक्नीक काम करती है जिसमें first है alpha level programming alpha level programming ये वो टेक्नीक है जिसके जरिए आप conscious रहकर अपने mind को subconscious mind में ले जाकर अपने मन की negativity को खत्म कर सकते हैं आप अपने विजलित मन को शांत कर सकते हैं alpha level में आप अपने mind को creative बना सकते हो ऐसे ही बहुत सारे फाइदे हैं alpha level programming के अब ये शुरुबाती तोर में alpha level में जाना मुश्किल हो जाता है अगर आप जल से जल alpha level में जा सकते हैं तो आप अपनी life बस यूँ बदल सकते हैं आप हर काम में focus करने में master हो जाओगी और of course जब आपको focus अच्छा होगा तो आपकी productivity भी बढ़ेगी और जब आपकी productivity बढ़ती है तो आपको हर काम में अच्छा result मिलता है second pillar में आता है positive programming अब ये तो आप जानते ही होंगे हम पैदा होते हैं, बड़े होते हैं हमारा समाज, हमारा घर हमारे घरवाले, वो सब हमारे दिमाग में कुछ ना कुछ भड़ देते हैं उसमें से जाता तर चीज़े negative programming कहला ही जाती है और इसी negative programming की वज़े से हम जो चाते हैं, वो कभी बन नहीं पाते है क्योंकि हमें बताया जाता है ये चीज़े तुमारे लिए नहीं है ये मुश्किल है, वो मुश्किल है ऐसा हुई नहीं सकता तुमारे बसकी नहीं है ये सब कुछ negative programming है और इसी तरह की negative programming को बदलने के लिए silver mind control method आपको सिखाता है कि आपको किस तरह से अपने mind के negative program को बदल कर उसे upgrade करना है positive thoughts के साथ और तीसरा pillar है creative visualization कई वार ऐसा होता है कि हमारा visualization ठीक से काम नहीं करता है और हम कहते हैं कि भाई मैं तो चीज़ों को visualize कर रहा था लेकिन मुझे वो चीज नहीं मिली तो ऐसे में आपके visualization में कहीं ना कहीं problem है वो पूरता काम नहीं कर रहा है तो इसके लिए आपकी clear visualization होनी चाहिए अगर आपकी visualization बिल्कुल clear होगी तो मंजिर आप से दूर नहीं होगी fourth pillar है desire, believe, expectancy हम सब life में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं लेकिन हम यह नहीं जानते कि इसके शुरुवात आफिर कहां से करें तो इसके लिए सबसे पहले आपका आपके गोल के प्रती strong burning desire होना चाहिए और दूसरा आपके अंदर powerful believe होना चाहिए कि हाँ, मैं ये काम कर सकता हूँ ये मुझसे ही होगा और तीसरा, जो बहुत खास है expectancy आप जो भी कुछ काम करते हैं उस काम का result मिलने से पहले आपको ये believe करना है उमीद करनी है, उसकी expectation करनी है कि हाँ, ये मुझे पहले ही मिल चुका है और उसमें जीना शुरू करना है आपको ऐसे act करना है जैसे आप वो बन ही गए हो जो आप चाहते थे कि आपका daily routine बहुत जादा माइने रखता है आपकी life में, आपके goal पर हलाकि सुनने में ये बहुत छोटी सी चीज लगती है daily routine में आपको सुबा जल्दी उठना और उसके बाद meditation करना visualization करना और शाम को सोने से पहले आपको meditation और alpha level exercise करनी है और हाँ, जैसा कि आप जानते हो इस routine को follow करने के लिए आपको बहुत जादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है आप अगर इस exercise को 15-15 minute में divide कर देंगे तो भी आपके केवल 45 minute खर्च होते हैं पूरे दिन के क्यों? सिंपल है ना? अब आपको silva mind control method के बारे में बेसिकली जानकारी तो हो गई है अब आप ये सोच रहे होंगे पर इस technique का इस्तिमाल करें कैसे? आपने अपनी life में कई बार देखा होगा आप अपना violet, mobile phone या कोई ऐसी चीज कहीं रख देते हो और फिर भूल जाते हो और उसके बाद आपको उस चीज की ज़गरत पड़ती है लेकिन उस समय आपको याद नहीं आता कि वो चीज आपने कहां रखती है और आजकल तो लोगों की memory कुछ seconds में ही loss हो जाती है जैसे ऐसा होता है कि यार मैं कुछ करने वाला था भी बिस अभी-भी मुझे ध्याना आयता कुछ करने के लिए लेकिन क्या था वो भूल जाते हो क्यों है न और ऐसे में हम कहते है कि लग रहा है मेरी यादश कमजोर हो चुकी है मुझे अब कुछ याद नहीं रहता मैं चीजों को भूलने लगा हूँ तो simple is that ऐसा कुछ नहीं होता आप भी कोई यादश कमजोर नहीं होती लेकिन ये जो भी कुछ है आप इसमें सुधार कर सकते हैं अब इसके लिए आपको सिर्फ एक चीज फॉलो करनी है आपको अपने माइंड को आल्फा लेवल में ले कर जाना है यानि जैसे मान लीजी आप कोई चीज भूल गए हो और अचानक से याद करनी है लेकिन वो याद नहीं आ रही है तो आपको वही activity करनी है जो आप जब कर रहे थे जब आपको याद था कि आपको क्या करना है यानि कि आप जानते थे कि मुझे ये करना है अभी करना है लेकिन आप भूल गए इसे ऐसे समगते हैं जैसे मैं वाश रूम जा रहा हूं वाश रूम जाते समय मुझे याद था कि मुझे अपनी नोट बुक अपने एक फ्रेंड को देनी है लेकिन उसके बाद मैं अपने room में आया और मैं TV देखने लगा फिर मेरे दिमाग में आ रहा था कि यार मुझे कुछ काम करना था मुझे कुछ करना था लेकिन वो क्या था मैं भूल रहा हूँ वक्षीज आपको याद नहीं आती तो आपको ये तो पता होगा कि वो कुछ ऐसा था जब मैं वाश्रूम गया था तब मुझे कुछ याद आया था मुझे कोई काम करना है तो आप वापस से वाश्रूम जाईए 90% chances हैं कि आपको उसी जगा पर वोची याद आ जाईगी क्योंकि आपकी vibration वहाँ पर अब भी मौझूद होगी दूसरा तरीका है आप meditation करते हैं तो meditation में आप अपनी life में थोड़ा थोड़ा समय पीछे जाईए जाईए एक गंटा पीछे आप क्या कर रहे थे उसको recreate कीजिए इस timing को बढ़ाते जाईए एक गंटा, दो गंटा, तीन गंटा एक दिन, दो दिन इससे आपकी memory इतनी ज़्यादा sharp हो जाईएगी कि आपको believe नहीं होगा and friends एक बात आपको बता दूँ यही वो technique है जिससे आप अपने पिछले जन्मों में भी जा सकते हैं anyway वो method थोड़ा सा tough है याद रखना अपने mind से लड़ने की कोशिश नहीं करनी है जो आ रहा है उसे आने दो उसे सहज रूप से सुईकार करो क्योंकि असल बात तो यह है आपके साथ होई हर एक घटना, हर एक वो पल आपका दिमाग कभी भूलता ही नहीं है वो सब कुछ आपके दिमाग की memory में heart disk में store हो जाता है बस आपको जरूवत है उस बंद कमरे में जाने की जहां सब कुछ store होता है हलाकि silver mind control method में कुछ और भी technique है लेकिन वो मुझे इतनी जादा powerful नहीं लगती है उनमें मुझे कुछ कमिया नजर आती है हाँ basically हो सकता है वो कमिया सिर्फ मुझे ही नजर आती हूँ बट believe me वीडियो अगर समझ में नहीं आई हो तो last time मैं एक ही बात कहना चाता हूँ कोल मिलाकर वीडियो का nature जो है silver mind control जो है आपको अपने दिमाग को बहुत sharp करना है subconscious mind की पावर का इस्तिमाल करना है तो आप meditation कीजिए visualization कीजिए अपने आप भरोसा कीजिए कि आप वो कर सकते हो जो आप चाहते हो उसी में जीना शुरू कीजिए जो आप बनना चाहते हो वैसा ही act कीजिए memory को तेज करने के लिए meditation करते समय एक एक करके अपने past में जाईए crumbize जैसे आदे गंटे पहले में क्या कर रहा था मैं टीवी देख रहा था उससे पहले मैं चाहे पी रहा था चाहे में शुगर कम थी डैडी एक news सुन रहे थे उसकी कुछ बाते मेरे कानों में आ रही थी वो बाते क्या थी सोची उन बातों के बारे में तुबारा सुनने की कुछिश किजिए उन बातों को बस overall last वाल ये चीज़े follow करोगे तो आप short में silver mind control method को समझ जाओगे और ये method ये technique आपकी पूरी life change कर सकती है बस शर्त ये है वीडियो को entertainment के लिए ना देखी हो और knowledge के लिए ना देखी हो बस आपको apply करना सीखना चाहिए अगर आपको लगता है कि मेरी बातों में सच्चा ही है तो ये करकर देखिए experience कीजिए अगर ये लगता है कि मैं जूट बोल रहा हूँ इस टेक्नीक में कोई सच्चा ही नहीं है ये टेक्नीक काम नहीं करती तो इस टेक्नीक को follow करकर साबित कीजिए कि मैं गलत हूँ anyway आज के लिए इतना ही है मिलता हूँ next वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ छिल दें बाबाई